Namaskar Dosto Dosto whatsapp लेकर आ गए अपना खुद का एक नया features, यानी दोस्तों इस नए features के सहारे यदि आपको किसी से भी संपर्क करना हो, जैसे कि आप लोगों को पता हो कि हम whatsapp पर किसी से बातचीत करना चाहते हैं तो उसका नंबर सबसे पहले लेते हैं। अब दोस्तों सिस्टम ये आ गया कि यदि आप किसी से बातचीत करना चाहते हैं तो उसके whatsapp का QR code को यदि आप अपने whatsapp के अंदर से स्कैन करते हैं तो डायरेक्ट आप उसे chat कर सकते हैं। यानी दोस्तों कहने का अर्थ है कि यदि आप whatsapp चलाते हैं और आपके पास whatsapp का QR code है और आप अपने QR code को कहीं पर भी आपको अपनी दुकान पर या फिर कहीं मतलब कोई बिजनेस करते हैं कहीं आप चिपका देते हैं तो उसके देते हैं तो यदि आपके QR code को स्कैन करते हैं अपने whatsapp के माध्यम से तो डायरेक्ट आपसे संपर्क कर लेगा। ठीक है, तो दोस्तों हम जानने वाले हैं कि आप अपने whatsapp के अंदर इस QR code को कैसे एक्टिवेट करेंगे, कैसे अपना QR code बनाएंगे, इस वीडियो में हम समझने वाले हैं। यदि आपको भी जानना है तो बने रहेगा हम वीडियो के साथ, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में बड़े आसानी से और सिंपल भाषा में सब चीज़ मैं आपको समझा दूंगा। दोस्तों मैं सूर्यप्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारे चैनल Choubey Ji technical. दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों यदि आप भी अपने whatsapp का QR code बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा। यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपके पास whatsapp का बिजनेस अकाउंट होना चाहिए, यानी कि whatsapp business होना चाहिए, तब आप ये पूरी प्रक्रिया कर सकते हैं। आप देखिए हम whatsapp सर्च करते हैं और बिजनेस, ये देखिए whatsapp business, इसको हम सर्च कर लेते हैं। देखिए आपके पास ये वाला whatsapp होना चाहिए, whatsapp business लिखा हुआ है, whatsapp मैसेंजर नहीं होना चाहिए, जो यहाँ पर देखिए आपको नीचे भी एक बार सजेस्ट कर रहा होगा कहीं पर। यहाँ पर आपके पास देखिए ये वाला है whatsapp, ये वाला जो ऐप है ये मेरे पास भी है, लेकिन ये इस वाले ऐप के अंदर सुविधा नहीं मिली है। आपको ये जो सुविधा है आपको whatsapp business अकाउंट में मिली है, तो आपको whatsapp business को सर्च कर लेना है। और यहाँ पर आप यदि whatsapp business पहले से यदि यूज करते हैं तो आपको अपने whatsapp business को अपडेट कर लेना है। हालांकि मैंने इसको अपडेट कर लिया है। और यदि आप whatsapp business यूज़ नहीं करते हैं तो यदि आप अपना खुद का QR code बनाना चाहते हैं तो आपको whatsapp business यूज करना होगा। चलिए मैंने इसको मतलब ऑलरेडी अपडेट करके रखा है, तो चलिए हम ओपन पे क्लिक कर लेते हैं। ओपन दोस्तों क्लिक करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आने के बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट नजर आ रहे होंगे, इसके ऊपर क्या करना है आपको क्लिक कर लेना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए जाना है बिजनेस टूल, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे नीचे देखिए लिखा हुआ है शॉर्ट लिंक, यहाँ पर आपको क्या करना है QR code मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए लिखा व्यू QR code, यानी कि आप अपने whatsapp का QR code यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए मतलब मेरे whatsapp का QR code ये है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपने कोड को शेयर भी कर सकता हूँ यहाँ पर क्लिक करके, ठीक है। और यदि आप यहाँ पर क्लिक करके, जैसे कि यहाँ पर देखिए स्कैन कोड लिखा हुआ है, इस features का यूज करना हो, मान लीजिए दूसरे वाले का किसी दूसरे का whatsapp का QR code स्कैन करना है तो आप वहाँ पर जैसे देखिए मैं यहाँ पर करके आपको दिखाता हूँ।
तो जैसे दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि आप दूसरे का QR code scan scan करना चाहते हैं तो इस features का यूज़ कर सकते हैं। प्लस आप अपने खुद का QR code यहाँ पर देख सकते हैं। प्लस आप इस तरह अपना QR code शेयर भी कर सकते हैं। और कहीं पर भी यदि आप अपने QR code को चिपका देते हैं या मतलब आप कहीं किसी चीज़ का बिजनेस करते हैं अपने दुकान पर या फिर कहीं पर भी, तो आपके QR code को कोई भी बंदा स्कैन करके आपसे डायरेक्ट चैटिंग कर सकता है। ठीक है तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि मैंने आपको बता दिया है कि आप कैसे दूसरे QR code स्कैन कर सकते हैं, प्लस आप खुद का QR code कैसे जनरेट कर सकते हैं। इन सारी बातों की जानकारी आपको मैंने दे दी है। तो दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद। जैसे दोस्तों मैंने आपको समझा दिया है कि यदि आपको अपने whatsapp का QR code बनाना है तो आपको whatsapp का बिजनेस अकाउंट यूज़ करना पड़ेगा, यानी कि whatsapp business यूज़ करना पड़ेगा, जो whatsapp का ही सिस्टम है। ठीक है, यानी दोस्तों आपको अपना QR code जिसे मैंने आपको बताया उसे बनाना है और बनाकर आप कहीं पर भी चाहे तो उसको चिपका सकते हैं, कहीं पर भी लगा सकते हैं, जिसके माध्यम से कोई भी आपके QR code को स्कैन करता है और डायरेक्ट आपसे चैट कर सकता है, डायरेक्ट आपसे संपर्क कर सकता है। ठीक है, यानी दोस्तों ये सिस्टम आपके बिजनेस को बढ़ाने के लिए मतलब ये लाया गया है। ठीक है, और हालांकि होने वाले हालांकि आने वाले समय में whatsapp के मैसेंजर मतलब whatsapp जो whatsapp का जो दूसरा तरीका है उसके ऊपर भी QR code सिस्टम आ जाएगा आने वाले समय में। ठीक है दोस्तों, आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। और दोस्तों आपको इस वीडियो संबंधित कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं। हो सकता है उन सुझाव को देखकर हम भविष्य में और नई वीडियो लाने की कोशिश करेंगे या फिर आपके कमेंट जो रिप्लाई है नीचे ही कर दिया जाएगा, जिससे आपको आराम से संतुष्ट किया सके। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।